नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे channel Target Exam Competition में। दोस्तों हम बात कर रहे हैं सीटेट शिक्षक भर्ती 2021 के बारे में। जैसा कि दोस्तों 16 दिसंबर से आपका एग्जाम हो रहा है और 13 जनवरी तक आपका एग्जाम चलेगा। तो दोस्तों इसमें normalization होने वाला है। जैसा कि normalization कब होता है, जब आपका एग्जाम कई दो एक से अधिक शिफ्ट में कराया जाता है। अगर आपका एग्जाम दो शिफ्ट में भी होगा तब भी आपका वहाँ पर normalization होता है। तो यहाँ पे एक महीने एग्जाम होंगे, लगभग बहुत से शिफ्ट में एग्जाम हो रहे हैं। तो यानी कि अंठावन से साठ शिफ्टों में आपका एग्जाम यहाँ पे हो रहा है। तो यहाँ पे normalization का बहुत बड़ा फ़ायदा आपको मिलने वाला है। यानी कि जिसका पचहत्तर नंबर, सत्तर नंबर, अठहत्तर नंबर, अस्सी नंबर, पचासी नंबर आ, आ रहे हैं, तो वो लोग कैसे पास हो सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले हम रिजल्ट डेट की बात करेंगे इसमें, और जो पचहत्तर, अठहत्तर और अस्सी, पचासी नंबर वाले हैं वो लोग कैसे पास होंगे। normalization के बाद पचहत्तर नंबर पाने वाला भी अंठानवे नंबर हो जाता है दोस्तों, इनका अंठानवे नंबर हो जाता है, वो पास हो जाते हैं। कैसे होते हैं तो देखिए दोस्तों, जब आपका एग्जाम में दो शिफ्टों में या तीन शिफ्टों में जब होता है तो उसका एवरेज निकालते हैं। वहाँ पे एवरेज निकालते हैं कि कौन सा शिफ्ट हार्ड थी और कौन सा शिफ्ट ईजी थी। तो उसी के एवरेज के हिसाब से वहाँ पे नंबर आपको दिए जाते हैं। अगर जो हार्ड शिफ्ट है वहाँ पे अगर किसी बंदे के सत्तर नंबर, पचहत्तर नंबर आ रहे हैं, अगर जो उसके पहले जो शिफ्ट हुई हो, इसके बाद जो शिफ्ट होने वाली है, अगर उस वहाँ पे जैसा कि पंचानवे, सौ, एक सौ पाँच, एक सौ दस करके आ रहे हैं इजी शिफ्ट से, तो यहाँ पे जो जिनकी हार्ड शिफ्ट रहती है उनको वहाँ पे normalization के थ्रू वहाँ पे नंबर बढ़ा दिया जाता है। उस प्रकार से उन लोग का एवरेज निकाला जाता है। और जो पचहत्तर सत्तर जो हार्ड शिफ्ट में पाया रहता है और जो एक सौ पाँच यहाँ पे पाए रहते हैं ईजी शिफ्ट में, तो इनका एवरेज जो निकलेगा उसके आधार पे यहाँ पे नंबर बढ़ जाते हैं। ये सत्तर वाला सत्तर वाली जो जो हार्ड शिफ्ट सत्तर नंबर पाते हैं उनका पंद्रह से बीस नंबर बढ़ा के यानी कि लगभग पंचानवे सौ हो जाता है। और यहीं पे जो एक सौ पाँच की पाए रहते हैं उनका माइनस करके एक सौ पाँच में भी उनका रह जाता है। यानी कि एक एवरेज मिला के एक सौ पाँच का और एक सत्तर का एवरेज निकालेंगे, जो एवरेज आएगा उसी के आधार पर जो पंचानवे या सौ पे जो भी एवरेज आएगा उसी पे आधार पे बना जाता है। एक सौ पाँच वाला बंदा जो है कि एक पंचानवे पे आ जाएगा और सत्तर वाला बंदा भी पंचानवे पे आ जाएगा, यानी कि दोनों लोग को बराबर करना होता है दोस्तों। इस प्रकार से आपका एवरेज निकाला जाता है। और दोस्तों साथ में आपका एग्जाम हो रहा है, ये एग्जाम एक महीने चलेंगे, यानी कि अभी तक पंद्रह दिन का एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका है और पंद्रह दिन बचे हैं एग्ज़ाम को लेने के लिए, देने के लिए। और जैसा कि यहाँ पे एक दिन में दो दो शिफ्ट में एग्ज़ाम कराया जा रहा है और आपको बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। अगर आप वहाँ पे सत्तर, पचहत्तर, अस्सी क्वेश्चन भी कर रहे हैं जनरल ओबीसी से, तब भी कोई जनरल से तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ पे फ़ायदा मिलेगा। अगर वहीं पे बच्चा है ओबीसी एससी एसटी का है, अगर वो यहाँ पे पैंसठ से सत्तर क्वेश्चन कर ले रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं।
टफ शिफ्ट से हैं और आपके क्वेश्चन नहीं ज़्यादा अटेम्प्ट कर पा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप वहाँ पे नॉर्मलाइजेशन के थ्रू पास हो जाएंगे। अगर आपकी ईजी शिफ्ट आ रही है तो आप अच्छे नंबर स्कोर करिएगा ताकि आपको जो आपके नंबर घटेंगे उसके थ्रू आपको कोई दिक्कत ना हो पाए दोस्तों। तो दोस्तों जो इसका रिजल्ट डेट है, रिजल्ट जैसा कि रिजल्ट आएगा आपका पंद्रह फरवरी को आ जाएगा, पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस को आ जाएगा। और जैसा कि ये आपका एग्जाम चलने वाला है सोलह तारीख से तेरह तेरह जनवरी तक आपका चल ही रहा है, चलेगा ही। और जैसा कि पंद्रह फरवरी का आपका रिजल्ट आ जाएगा और सात और आठ को आपको देखने को मिल जाएगा, आंसर की भी जारी कर दिया जाएगा आपका। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कर दें, वीडियो को लाइक कर दो और इसी तरह के अपडेट्स पाने के लिए चैनल को अभी भी सब्सक्राइब कर लें।